आप लोगों के एक और हमारे नीव ब्लोग में स्वागत है अभी हम हॉली क्रोश इसकूल आए आप देख सकते हैं यह इसकूल है इसके अंदर जो है जो वहन से लेके त्ने तक की परही होती है आप देखें किस तरीक से इसकूल को बनाएगी जो बेंगलाउड के अंदर है य यहाँ पर बॉलिवाल रोग्हाईर खेलने के लिए अब देख सकते हैं इसके लिए यह प्रेइंग राउन्ड है इसके कितना वड़ाइब वह तक है आप देख सकते हैं इसके बच्चे लोग खेलते हैं पढ़ह चुटी हो जाता है जब बीच में मिलता है तो इसमें क्याय जो यहां बना हुआ इस पर प्रैक्टिस करते हैं बच्चे लोग यह देखें नित जाल की तरफ बना के रखा हुआ इसमें प्रैक्टिस करने के लिए इस सेट भी या खेलने के लिए आप देख सकते हैं यह बच्चे लोग अभी जा रहे हैं सभी स्कूल क्लास के अंदर अभी गही थे घूमने के लिए खेल के जा रहे हैं फिर अभी क्लास से छुटी वह दूसरी क्लास में जा रहे हैं आप देख सकते हैं किस तरीके से बनाया है जैसे लगता है अगर यहां बेंगलोड के अंदर यह फैदा है इसकूल के अंदर अगर आप आओगे तो बच्चे को इस तरीक से मन लग जाता है कि आपको एट्वमेटिक बच्चे को कहना नहीं पड़ता है कि आप जाओ पढ़ने के लिए यह खुद बखुद यहां पढ़ने के लिए आजाते हैं इस तरीक से इनों बनाया है हर एक चीज बनाया गया है अधम खुबसूर्ति से हर चीज को अर्केटेक्ट किया गया देख सकते हैं बच्चे लोग को भी इसमें दिल लगता है पढ़ने के लिए आते हैं यह तू आपकिंग है यह देख से पारकिंग है तू इविलर का अ बच्चे लोग इसमें दिल लगा रहता है इसके अंदर नेचर से भी दिल लगा रहता है और पढ़ने में मन लगता है इसलिए बंगलोर के अंदर इतना अच्छा एजूकेशन का सुविधा है इस तरीक से हम लोग के यहां नहीं है अएसا ही सुविधागर हमारे जी में रहता है वीहार में लगान देख निर्व्जा शु sensitive प्यार नच्वर्द में रहता है इसलिए भूट इतको करिकलें यह इनलोग के माणस्द और बाहर निकल आखते है निलेए बाहर का भी थोड़ा भी आपको दिखाते हैं में रोड का यह जो है सैट सैट का है वह में गेट है वहां जा रहे हैं यह में गेट है